नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सपने के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैंने सपने के ऊपर पहले भी वीडियो बनाए हुए हैं और आप सभी को बहुत पसंद आए हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा सपने पर मैंने हनु, हनुमान जी के ऊपर वीडियो बनाया है कि हनुमान जी अगर सपने में दर्शन दें तो उसके लिए क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, क्या संकेत देते हैं हनुमान जी। इसी प्रकार से भगवान शिव के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है कि भगवान शिव किस प्रकार से सपने में आपको संकेत देते हैं। और आज इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं माता रानी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, माता रानी अगर आपको सपने में दिखाई देती है तो वो किस प्रकार से आपको संकेत देती हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। सपनों का अपना एक महत्व होता है, सपनों का अपना एक संकेत होता है और सपनों का टाइमिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं अभी भी आपको बोल रहा हूं, आपके काफ़ी सपने आपको आने वाले भविष्य के बारे में बता देते हैं, संकेत दे देते हैं किस प्रकार से चीज़ें चल रही है और किस प्रकार से चीज़ें चलेगी, इसके बारे में वो एक पूर्वानुमान आपको बता देते हैं। तो सपनों का अपना एक संकेत होता है, सपनों का अपना एक महत्व होता है और उसी प्रकार से माता रानी के सपने कैसे होते हैं, क्या संकेत देती है माता रानी, किस प्रकार से माता रानी के जरिए आपको आने वाले भविष्य के बारे में पता चल जाएगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं कि दुर्गा माता अगर आपको सपने में दिखाई देती है तो क्या संकेत मिलते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा खराब बता देता हूं। अगर दुर्गा माता आपको काले कपड़े में या सफेद कपड़े में दिख जाए तो इसका मतलब आपका अनिष्ट होने वाला है, आपका बुरा होने वाला है। इस संकेत का मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम है जिसमें आप फंस सकते हैं। अगर दुर्गा माता आपको लाल कपड़े में, लाल जोड़े में दिख जाए, इसका मतलब कि आपका काम जो है वो अच्छा होने वाला है। कहीं ना कहीं कोई रुकावट आपके काम में है वो आपकी हटने वाली है। अगर दुर्गा माता आपको शेर के ऊपर दिख जाए, शेर भी साथ में दिख जाए, इसका मतलब कि जो भी आपका बुरा करने वाला हो उनका नुकसान होगा, उनका फायदा नहीं होगा और आपका कहीं ना कहीं फायदा हो जाएगा। तो कोई भी आपका यहाँ पर नुकसान नहीं कर पाएगा। इसी प्रकार से आप देखिएगा कि अगर आ, माता रानी का जो रूप है वो आपको त्रिशूल के साथ दिख जाए, माता रानी का जो रूप है वो आपको अगर त्रिशूल के साथ दिख जाए तो यहाँ पर आपका जो भी दुश्मन है उनका सर्वनाश होगा, जो भी परेशानी आपके जीवन में है वो आपकी यहाँ पर खत्म हो जाएगी। अगर आपको देवी लक्ष्मी का रूप दिख जाए तो क्या संकेत मिलेगा? देवी लक्ष्मी का रूप, लक्ष्मी स्वयं लक्ष्मी का रूप होती है, आप धन धन की देवी कहलाती है। और अगर आपको देवी लक्ष्मी का रूप सपने में दिख जाता है तो मतलब कि आप धनवान होने वाले हैं या धन से संबंधी कोई भी परेशानियां आपके जीवन में चल रही है तो वो यहाँ पर आपकी खत्म होने वाली है।
लाल कपड़े में अगर देवी लक्ष्मी आपको दिख जाए तो मतलब कि आपके चेहरे पर मुस्कान आनी चाहिए और आपके जीवन में अच्छा समय आना चाहिए। आपके जीवन में मुसीबतों के ताले सारे खुल जाएंगे और मुसीबतें दूर हो जाएगी और खुशियां आपके जीवन में प्रवेश करेगी। इसका अपना एक महत्व है। अगर आपके सपने में कोई भी देवी उदास नजर आए या शांत नजर आए, उसका क्या महत्व होता है? अगर कोई भी देवी आपके सपने में उदास हैं, शांत हैं, तो ये कहीं ना कहीं दुर्भाग्य का संकेत है। दुर्भाग्य का संकेत है, कहीं ना कहीं आने वाली मुसीबत का संकेत है और उसके जरिए आपको पता चल जाएगा कि मुसीबतें किस तरफ से जा रही है और किस तरह से आ रही है। अगर आपको सपने में देवी के साथ भगवान विष्णु की परछाई भी दिख जाए या भगवान विष्णु आपको सपने में दिख जाए, इसका मतलब होता है कि आपकी शादी होने वाली है या आपकी शादी में कोई अड़चन है, शादी में कोई प्रॉब्लम है, तो वो यहाँ पर समाप्त होने वाली है और आपको पति पत्नी का सुख अब यहाँ पर मिलने वाला है। इसी प्रकार से देवी के साथ, देवी पार्वती के साथ स्पेशली भगवान शिव का रूप दिख जाए तो भी यही संकेत होता है कि पारिवारिक जीवन में कोई भी समस्याएं आ रही है तो वो यहां पर अब आपकी खत्म हो जाएगी। तो इसी प्रकार से देवी का शेर अगर आपको दिखे, माँ दुर्गा का शेर आपको दिखे, सिर्फ अगर आपको शेर दिखे तो भी आपके दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने का यहाँ पर संकेत आपको मिल जाता है। तो दुर्भाग्य में सौभाग्य को बदलने का संकेत जो होता है वो माँ देवी के शेर की वजह से दिखाई देता है। इसी प्रकार से आप बात करते हैं कि अगर आप बहुत बीमार हैं, अगर आप अपनी लाइफ में आ, कुछ करना चाहते हैं बट कर नहीं पा रहे हैं, आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा डाउन है और ऐसे समय पे अगर आपको माँ देवी के आ, के सपने का आभास हो जाए या माँ देवी आपको सपने में दिख जाए तो इसका मतलब है कि अब आपका जो स्वास्थ्य है वो आपका अच्छा होने वाला है, बीमारियां आपकी यहाँ पर दूर होने वाली है और देवी की कृपा दृष्टि आपको यहाँ पर दिखाई देने वाली है, देवी की, की कृपा आप यहाँ पर होने वाली है। तो हर एक प्रकार से देखा जाए तो माँ देवी का जो रूप होता है वो कहीं ना कहीं आपको अलग तरह से दिखाई देता है। ज्वाला माँ का रूप अगर आपको दिखाई दे, ज्वाला देवी अगर आपको दिखाई दे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा संकेत मिल जाता है कि आने वाला जो टाइम है वो मुसीबतों से कैलकुलेट हो रहा है। यहाँ पर कहीं ना कहीं आने वाला जो टाइम है वो थोड़ा सा टफ है और यहाँ पर आपको माँ का आशीर्वाद प्राप्त होगा तथा आपका वो काम यहाँ पर बन जाएगा। वैष्णव देवी का अगर आपको संकेत मिल जाए सपने में, या सपने में अगर आपको वैष्णव देवी दिख जाए तो उसके दो संकेत यहाँ पर बनते हैं। वैष्णव देवी अगर आपको सपने में मिल रही है, सपने में दिख रही है, इसका मतलब है कि सबसे पहले तो देवी से बुलावा आया है, आपको बिल्कुल वहां पर जाना चाहिए। और आपके जीवन में कोई भी परेशानी आ रही है या आप अपने जीवन में कहीं अटक गए हैं, कहीं निकल नहीं पा रहे हैं, तो वह रास्ता अब आपका यहाँ पर जरूर खुल जाएगा।
वैष्णव देवी का सपना अगर आपको आ गया है, इसका मतलब कि आपका बुलावा आ गया है और साथ ही साथ अगर कोई रुकावट, कोई परेशानी, कोई भी समस्या आपके जीवन जीवन में आ रही है और आप उसे क्रॉस करके आगे नहीं जा पा रहे हैं, तो आप यहाँ पर वो समस्या आपकी खत्म हो जाएगी और आप उस फेज से बाहर निकल के आगे ज़रूर जा पाएंगे। इसके बहुत अच्छे संकेत मिलते हैं। अगर आप देखिए कि माँ पार्वती के साथ गणेश जी की अगर आपको परछाई दिख जाए या गणेश जी की अगर आपको आ, सपने में आभास हो जाए, तो इसका मतलब है कि आपके घर में अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हो रही हैं तो आप प्रेग्नेंट अब हो सकती हैं, और अगर होने वाली हैं तो एक बहुत अच्छी संतान आपकी यहाँ पर होने वाली है। तो ये माँ और बेटे के बीच का, माँ और संतान के बीच का सपना है। तो इसी प्रकार से हर सपने का अपना एक महत्व होता है, हर सपने का अपना एक लॉजिक होता है, हर सपने का अपना एक रीजन होता है। आपको अगर माँ के दर्शन हो रहे हैं तो आपको किस तरह रूप में हो रहे हैं ये अगर आप मुझे बताएं तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसका भी रिजल्ट बता सकूं या उसका भी आपको रीज़न बता सकूं कि ऐसा क्यों हुआ है। हर कुंडली में माँ का अपना एक ग्रह होता है, माँ के अपने एक स्वरूप होते हैं और उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को देखा जाता है, उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को बताया जाता है। तो उसी के अकॉर्डिंग जितना मैंने कोशिश करी है उतना मैंने आपको निकाल के बताया है। इससे ज़्यादा अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे कॉल पे या यूट्यूब पे बात कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। इसके अलावा दोस्तों वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ और इस वीडियो को समझ पाएँ। इसके अलावा आप प्लीज़ अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो या अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हो या लाइफ में कोई परेशानी हो, कुछ जानना चाहते हो, कुछ समझना चाहते हो, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी संभव कर, कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ।